नमस्कार दोस्तों मेरे चैनल पर आपका स्वागत है तो आज हम बात करने जा रहे हैं कि आमला और अलो विरा जूस का सेवन किस प्रकार से करना चाहिए इछली वीडियो में जिसमें मैंने आमला और अलो विरा के बेनिफिट्स शेयर करें हैं उन सब वीडियो में आपने मुझसे बहुत पूछा कि इसको राइट वे किस सहां से लिया जा सकता है काफी सारे ऐसे लोग हैं जिनने राइट मैथट नहीं बता है कि आमला अलोविरा का सेवन किस प्रकार से करना चाहिए तो मैंने सुचा क्यों नहीं इन्फोर्मेशन आप तक पहुचा हूँ और अगर आपको आमला अलोविरा के बेनेफिट्स की डिटेल वीडियो देखनी है तो इस वीडियो के एंड में आपको उनका लिंक भी मिल जाएगा तो आप देख सकते हैं यह आमला और अलोविरा मेरे सामने है सबसे पहले आप ले लिजिए वाउम वाटर और वाउम वाटर में आपको मिलाना है तीन चमच अलोविरा जूस और उसके बाद आपको मिलाना है दो चमच आमला जूस अब आप इसे मिक्स कर लिजिए तो यह मैंने इसे मिक्स कर लिया है आप देख सकते हैं तो यह हमारा आमला अलोविरा जूस पानी है जो हमें सुबह सबसे पहले उठकर पीना है अपका पानी जो है वो गुनगुना होना जुरूरी है कि अगर वॉर्म होगा तो आपको काफी ज्यादा बैनेफिट प्रोवाइट करेगा और आपकी कॉण्स्टिपेशन को रिमूप करने में काफी मदद करेगा और यह पानी आपको वेडोज करने में है करेगा तो यह एक राइट मेथड है इस तरह से आपको आमला और अलो वीरा जूस का सेवन करना चाहिए तो दोस्तों अगर आपको यह वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिए और इस वीडियो को शेयर भी करिए ताकि एंफोमेशन और अपकमिंग वीडियो भी आप तक पहुंचती जाएं तो तिल दन यू टेक क्यार आप गुद देए बाबाइ